नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पंजागड़ा और आप देख रहे हैं अपना चैनल small house plan. दोस्तों, एक आज बेहतरीन सा प्लान डिजाइन करने वाले हैं। हमारे एक सब्सक्राइबर थे और उन्होंने मैं कांटेक्ट किया तो उनकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग एक बेस्ट प्लान आपको देने वाले हैं। अगर आप भी कोई ऐसा घर चाहते हैं, आप रहते शहर में हो लेकिन आप ग्रामीण इलाका में एक घर चाहते हैं जहां पर आपका जन्म हुआ है और आप वहां पर कम आते जाते, कभी आप साल में एक दो बार आ गए तो उसके लिए घर चाहते हैं, तो आपके लिए बेस्ट प्लान होने वाला है। क्योंकि दोस्तों ये मकान ऐसे डिजाइन किया गया है जो चारों तरफ से क्लोज्ड है, तो उनकी जो भी रिक्वायरमेंट थी उसी को ध्यान में रखते हुए इस प्लान को मैंने डिजाइन किया है। और ये दोस्तों उत्तराखंड के रहने वाले हैं, उन्होंने हमें कांटेक्ट किया था, उन्होंने हमारी पेड सर्विस का इस्तेमाल किया है। तो अगर आप भी हमारी पेड सर्विस का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो नंबर आपको हमारी स्क्रीन पर दिख रहा होगा, केवल वही लोग कांटेक्ट करें जो पेड सर्विस लेना चाहते हैं। अगर आप फ्री में कांटेक्ट करना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, आप हमारे टेलीग्राम चैनल या व्हाट्सअप चैनल को ज्वाइन करके वहाँ पर आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर आप हमारी पेड सर्विस का इस्तेमाल करेंगे तो आपको two D plan plus three D plan plus video देखने को मिलेगा। साथ साथ इसके लिए आप हमें कांटेक्ट करिएगा हमारे व्हाट्सएप नंबर पर। तो चलो आज का जो प्लान है उसे हम डिस्क्राइब कर। तो दोस्तों जिस मॉडल में बात कर रहा था ये पूरा मॉडल होने वाला है, बहुत ही खूबसूरत मॉडल यहाँ पर बनकर रेडी हुआ है। और सामने से अगर आप देखेंगे ना तो आपको लग रहा होगा ना मैंने स्टेयर्स क्रिएट की हैं ना आपको स्लोप क्रिएट किया है। तो यहाँ पर घर में एंट्री कहाँ से की जाएगी ये बड़ी सवाल है। लेकिन एंट्री के लिए दोस्तों ये एक डोर लगा है साइड से। अब उन्होंने फ्रंट में क्यों क्लोज कराया है उनका रीज़न है क्योंकि पेड सर्विस का प्लान है। तो लेकिन अगर आपको मैं भी सारी चीज़ दिखाऊंगा, अगर आप भी इस मॉडल को क्रिएट करवाना चाहते हैं तो आप किस तरीके से करवा सकते हो। सबसे पहले मैं आपको दिखा दूं चारों तरफ से, उनका पीछे दो फीट का लगभग स्पेस उन्हें चाहिए था, ये देख सकते हैं इस पर स्पेस है, साइड में विंडो चाहिए था, फ्रंट का एलिवेशन उन्हें ऐसा चाहिए था। हालांकि उनका जो ये उत्तराखंड का मकान है दोस्तों, तो उनके ये जो बाउंड्री वॉल चारों तरफ मैंने क्रिएट की, इसके नीचे जस्ट दूसरे की ज़मीन है, खेत है दूसरे किसी का, उनका साइड से रास्ता है, तो उस वजह से यहाँ से मैंने एक डोर दिया। ये आपका डोर इसमें आकर ओपन होगा। इसके बाद ये फ्रंट से भी आप देख सकते हैं, अगर आप इस ग्रिल को हटा देंगे तो ये आपका फ्रंट डिजाइन हो जाएगा, जिसमें कि मेन स्लाइडिंग वाला डोर दोस्तों उन्होंने रिक्वायर्ड था, उनको स्लाइडिंग वाला डोर यहाँ पर दिया, ऊपर प्रॉपर वेंटिलेशन के लिए विंडो टाइप के, और ये एक छोटा सा विंडो और इधर विंडो और ऊपर ग्रिल वगैरह यहाँ पर मैंने क्रिएट कर रखी है। तो यही पूरा प्लान मैं डिस्कस करने वाला हूँ, तो आप वीडियो को पूरा देखिएगा। तो बात करते हैं इसके ग्राउंड फ्लोर की। तो दोस्तों जैसे ग्राउंड फ्लोर पर आते हैं तो जब आप इधर से चढ़ेंगे तो ये आपको देखिए बड़ा सा ये चौक टाइप का देखने को मिलता है, ओपन स्पेस ये देखने को मिलता है। और यहाँ पर मैंने क्लोज इसे कर रखा है। इसके बाद ये स्लाइडिंग वाला डोर है, स्लाइड करेंगे आप अंदर पहुँचेंगे। अंदर दोस्तों ये स्लाइडिंग वाला डोर है ना, देख सकते हैं, ये आपको स्टेयर्स पहले मिलती है। तो स्टेयर्स को बनवाते समय इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें कि स्टेयर्स की हाइट दोस्तों सात फीट से ऊपर हो जाए यहाँ तक, तभी आपका ये ओपन हो पाएगा डोर, नहीं तो फिर प्रॉब्लम होगी। तो बनवाते समय इसका विशेष ध्यान रखें घर को। इसके बाद अंदर जाते हो तो ये आपको ओपन स्पेस एज एक आंगन मिलता है। इसका दो पीछे बड़े बड़े बेडरूम, और ये साइड में इनका बड़ा सा किचन था दोस्तों, इनको लेट बाथ की आवश्यकता नहीं थी, इनको लेट बाथ इनका कहीं बाहर बना हुआ है तो वो अपने अकॉर्डिंग। अब दोस्तों अगर आप इसमें चेंजमेंट करना चाहते हैं तो आप ये स्लाइडिंग वाला डोर बीच में लगवाइएगा और इधर लेट बाथ बनवा दीजिएगा स्टेयर्स के नीचे, तब भी आपका काम चल जाएगा। लेकिन ये उनकी रिक्वायरमेंट की अकॉर्डिंग तब देख सकते हो दो पीछे बेडरूम और इन दोनों बेडरूम में एक ये विंडो दी है और एक साइड में विंडो इधर भी है, बट इनको पीछे विंडो रिक्वायर्ड नहीं था, जबकि इन्होंने दो फीट जगह छोड़ी है। अगर वो लगवाना चाहते हैं तो वो लगवा सकते हैं, इसमें कोई बड़ा इशू नहीं है पीछे भी। इसके बाद इन दोनों के लिए अलग अलग डोर दिए हैं, लेकिन इस वाले बेडरूम के लिए अंदर से भी विंडो इनको रिक्वायर्ड थी तो वो भी मैंने दी है। ये किचन है दोस्तों, किचन में डोर और एक अंदर से विंडो और एक बाहर से विंडो प्रॉपर वेंटिलेशन के लिए यहाँ पर मैंने लगा रखी है। तो ये ग्राउंड फ्लोर का तरीका है, बेहतरीन सा दोस्तों बनकर रेडी हुआ है, जिसमें मात्र दो बेडरूम, बड़ा सा किचन, स्टेयर्स और आगे चौक, लेट बात इनका दोस्तों बाहर बना हुआ है। तो बहुत ही कम जगह में बहुत बेहतरीन प्लान दोस्तों बना है, जो उनकी रिक्वायरमेंट थी उसके अकॉर्डिंग। बात करते हैं लास्ट फ्लोर की, तो साढ़े तीन फीट का बाउंड्री वॉल चारों तरफ, फ्रंट में ग्रिल का डिजाइन आप देखिएगा, काफ़ी खूबसूरत और बेहतरीन और यूनिक डिजाइन आपको देखने को मिल रहा होगा। ये दोस्तों स्टेयर्स को ढकने के लिए गुमटी बना दी है, इसमें मैंने एक वेंटिलेशन के लिए वेंटिलेटर लगा दिया। ये डोर है जिससे आप छत पर आ पाएंगे। तो ये दोस्तों ओवरऑल एक बहुत ही बेहतरीन सा मॉडल बनकर रेडी होता है उनकी रिक्वायरमेंट का अकॉर्डिंग। अब दोस्तों जब मैं स्टेयर स्लोप वगैरह फ्रंट से लगा देता हूँ तब मकान आपका ऐसा कुछ दिखेगा, आपको देख सकते हैं। ये मैंने यहाँ से बाउंड्री वॉल टाइप का था वो हटा दिया था, तब आपको लग रहा होगा कि बेहतरीन फ्रंट से मकान दिख रहा होगा, बट उनकी मजबूरी थी तो उनको साइड से डोर देना पड़ा। तो आप ऐसे मकान को डिजाइन करा सकते हैं।
तो दोस्तों आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर किया करें। आप लोगों से हम लगातार रिक्वेस्ट करते हैं कि प्लीज़ वीडियो को एक बार लाइक कर दिया करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें, जिससे हमें मोटिवेशन आप मिलता रहे। तो आप अगर आप इस प्लान को देखना चाहते हैं, इसके साइज वगैरह, तो आप हमारी वेबसाइट smallhouseplane.com पर जाकर विजिट करिएगा। वहाँ पर आपको बहुत सारे घर के नक्शे मिल जाएंगे जिन्हें आप फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज का मॉडल अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा। Thanks for watching.